नमस्ते, जुथाई, कार्डोम, केलुम, चिबाई। आज हम लोग यहाँ Sixth Schedule Protection Committee के तरफ से मीडिया फ्रेंड्स के ज़रिए डिमा हासाओ के लोगों को एक जानकारी देना चाहते हैं कि हम लोग ने कंटिन्यूअसली 30 मार्च 2024 को और उसका बाद 27 मई 2024 को हम लोग ने मेमोरेंडम सबमिट किया था। पहले तो NC Hills Autonomous Council को और उसका बाद में to the Honourable Chief Minister of Assam. लेकिन दुख का बात है कि अभी तक भी, आज तक भी वो मेमोरेंडम का कोई भी रेस्पॉन्स नहीं आया है। ये मेमोरेंडम में हम लोग ने बहुत ही महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट हम लोग के लिए Sixth Schedule का जो हम लोग का राइट्स है, उसको बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग ने अपना रिक्वेस्ट रखा था। लेकिन अभी तक भी बहुत दुख का बात है कि सरकार के तरफ से कुछ भी इनिशिएटिव, कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं आया है। हम याद दिलाना चाहता है कि हम लोग का मेमोरेंडम में हम लोग ने डिमांड किया था एक immediate review of the 125th Constitution Amendment Bill. ये जो अमेंडमेंट बिल है Sixth Schedule को अमेंड करने के लिए, ये बिल अभी पार्लियामेंट में है और ये बिल में हम लोग ने लोगों के साथ जनाया था कि कैसे हम लोग का जो Sixth Schedule का एग्जिस्टिंग पावर्स है वो पूरा कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, वो डाइल्यूट हो जाता है। जैसे कि हम लोग का काउंसिल का अपना इलेक्शन कंडक्ट करने के लिए, अपना इलेक्शन रूल्स बनाने के लिए, अपना इलेक्टोरल रोल बनाने के लिए, ये सब पावर काउंसिल का हाथ से निकल के आसाम State Election Commission के हाथों चला जाता है। प्लस हम लोग का लैंड राइट्स को लेके, प्लस हम लोग उनका गांव में जो विलेज काउंसिल फॉर्म होगा, जो हम लोग का काउंसिल का पावर कम कर देगा। तो इसीलिए हम लोग इसका एक रिव्यू चाहता है, इमीडिएट रिव्यू, क्योंकि ये बिल बनाने के टाइम में हम लोग का स्टेक होल्डर्स, हम लोग का काउंसिल का CEMs लोग का जो ओपिनियन था, जो सजेशंस था, उसको अनफॉर्चुनेटली होम मिनिस्ट्री और स्टैंडिंग कमेटी ने, वो लोग ने एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन हम लोग पब्लिक का जो आवाज है उसको ऐसा कुचल नहीं सकता है, इसलिए हम लोग इमीडिएट एक रिव्यू चाहता है 125th Constitution Amendment Bill का। उसके बाद immediate implementation of Article 244A। जब भी चुनाव आता है, जो भी पार्टी हो, आके हम लोग को प्रॉमिस करता है कि हम लोग अगर पावर में आएगा तो आर्टिकल 244A हम लोग इंप्लीमेंट करेगा, कोई भी पार्टी आओ, ये वादा करता है, लेकिन ये वादा ही रह जाता है। इस बार भी ये चुनाव में, एमपी इलेक्शन में फिर से ये वादा निकला कि आर्टिकल 244A को हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे, लेकिन अभी नया गवर्नमेंट फॉर्म हो गया, तो इसलिए हम लोग अभी चाहता है, इतना सालों से जो हम लोग को रुका के रखा है, जो हम लोग को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आर्टिकल 244A को इमीडिएटली इंप्लीमेंट करने के लिए, और हम लोग का ये जो ट्राइबल एरिया है आसाम में, Sixth Schedule के अंदर में, हमारा डिस्ट्रिक्ट जो है डिमा हासाओ, उसको हम लोग एक ऑटोनॉमस स्टेट का दर्जा इमीडिएटली दिया जाए, ये हम लोग का डिमांड है। उसके बाद और एक important demand, last year delimitation हुआ था आसाम में कॉन्स्टिट्यूएंसीज का, लोकसभा का और असेंबली सीट्स का, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग का सालों का डिमांड को माना नहीं गया। हम लोग का एमएलए सीट भी नहीं बढ़ाया और हमारा डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट को एक सेपरेट लोकसभा सीट भी नहीं दिया। लेकिन बाकी स्टेट, बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में हम लोग को देखने को मिला कि वो लोग को तो सीट बढ़ा दिया बोल के, इसलिए ये भी एक इनजस्टिस है। हम लोग का तरफ से सब स्टेक होल्डर्स लोग ने, हम लोग ने डिमांड प्लेस किया। In fact Election Commission of India जब वो लोग गुवाहाटी में मीटिंग किया, तब हम लोग को डिमांड को वो लोग सिंपैथेटिकली वो लोग सुना भी है और एक्सेप्ट भी किया है कि आप लोग का डिमांड जेन्युइन है, लेकिन उसके बाद भी हम लोग को कुछ सपोर्ट नहीं मिला, आसाम गवर्नमेंट की तरफ से भी सपोर्ट नहीं मिला, इसीलिए हम लोग का एक सीट ही रह गया और नहीं बढ़ाया हम लोग को एमएलए सीट। इसलिए हम लोग को जो डिमांड है, पार्लियामेंट्री सीट लोकसभा डिमा हासाओ के लिए एक सेपरेट हम लोग को मिलना चाहिए और हम लोग को जो असेंबली सीट्स है आसाम का वो बढ़ाना चाहिए, एक से ज्यादा हम लोग को चाहिए। तो ये हम लोग सब डिमांड्स कर रहा है। और प्लस गांव पंचायत डेवलपमेंट प्लान जो हम लोग को बहुत सालों से अलग अलग ग्रुप्स बार बार डिमांड कर रहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनली हम लोग को Sixth Schedule एरिया में पंचायती राज सिस्टम को थ्रू गांव पंचायत डेवलपमेंट प्लान जो हम लोग को घुसा दिया है ये डिस्ट्रिक्ट में, उसको इमीडिएटली बंद करना है। 2019 का जो ऑर्डर था डीआरडीए के तरफ से, उसको विड्रॉ करना है इमीडिएटली। तो ये चारों डिमांड लेके हम लोग आज डिमा हासाओ का लोगों के साथ ये बोलना चाहता है कि क्योंकि हम लोग को मेमोरेंडम का अभी तक कुछ भी रिप्लाई नहीं आया, इसलिए ये आने वाला 12 तारीख को, 12 July फ्राइडे को हम लोग एक hunger स्ट्राइक में जा रहा है। हाफलोंग में 11 बजे से डीसी ऑफिस का ऑपोजिट में एक वेटिंग शेड है, एसबीआई ब्रांच के सामने में, वहां में एसएसपीसी का मेंबर्स लोग, हम लोग hunger स्ट्राइक में जा रहा है और हम लोग को रिक्वेस्ट करता है जितना लोग है डिमा हासाओ को, जो अपना Sixth Schedule को बचाना चाहता है, जिसको आर्टिकल 244A के अंदर में ऑटोनॉमस स्टेट चाहिए, जो पंचायती राज का ये गांव पंचायत डेवलपमेंट प्लान को रोकना चाहता है, और जो हमारा डिस्ट्रिक्ट डिमा हासाओ के लिए सेपरेट लोकसभा एमपी और एमएलए बढ़ा के आप लोग को अगर चाहिए, तो हम लोग रिक्वेस्ट करता है कि आप लोग भी हमारा hunger स्ट्राइक में ज्वाइन कीजिए। हम समझ सकता है कि hunger स्ट्राइक सबके लिए हेल्थ वाइज सब शायद हम लोग को ज्वाइन कर नहीं सकेगा, लेकिन उसमें कोई बात नहीं है। अगर आप hunger स्ट्राइक में ज्वाइन नहीं करता है तो हम लोग के साथ में सिंबॉलिकली hunger स्ट्राइक नहीं होने से भी आप साथ में आइए, थोड़ा देर हम लोग के साथ में बैठिए, हम लोग को थोड़ा बात भी आप लोग सुनिए, और अगर आपका दिल में भी कुछ बात है वो भी हम लोग के साथ में शेयर कीजिए। ये हम लोग को अल्टीमेटली ये स्टेप लेना पड़ा क्योंकि हम लोग का जो डेमोक्रेसी है हम लोग को एक राइट देता है कि अपना आवाज उठाने के लिए, लेकिन हम लोग आज तक पीसफुली उठाया है और हमेशा पीसफुली उठाएगा। पहले पहले में हम लोग को डिस्ट्रिक्ट में बहुत नॉन वायलेंट वेज को छोड़ के वायलेंट वेज में भी हम लोग ने डिमांड किया है, ऑटोनॉमस स्टेट बोलिए, अलग अलग डिमांड बोलिए, लेकिन हम लोग हमेशा एसएसपी की तरफ से हम लोग को नॉन वायलेंट वेज में हम लोग को अपना डिमांड को रखेंगे और हमारा जो फादर ऑफ the nation है महात्मा गांधी, उससे इंस्पिरेशन लेके हम लोग ये hunger स्ट्राइक में, अनशन में, अनशन में हम लोग जा रहा है। तो 12 तारीख को, मैं फिर से दोहराता हूं, 12 तारीख ये जुलाई को, फ्राइडे को 11 बजे से हाफलोंग में डीसी ऑफिस, डीसी ऑफिस के बाहर में हम लोग hunger स्ट्राइक में हम लोग बैठेंगे और हम लोग आशा करता है कि इस बार तो सरकार हमारा आवाज को सुनेगा, लेकिन हम लोग को पहले यूनाइट होना पड़ेगा। जितना भी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस, जितना भी अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज का आप लोग मेंबर होने से भी आप लोग आइए वो प्रोग्राम में, हमारा समर्थन दीजिए। Thank you, धन्यवाद। हम लोग का hunger स्ट्राइक देखिए, वैसे तो ये फास्ट अनटू डेथ नहीं है, हम ये hunger स्ट्राइक कर रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा जो ये डिमांड है उसको स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि ये अभी हम लोग के लिए क्यों अर्जेंट हो गया, ये 125th constitution amendment bill जो है इसको लेके हम लोग ने देखा है कि त्रिपुरा के तरफ से तिपरा मोथा का चीफ श्री प्रद्योत जी भी इसको रेज कर रहे हैं, लेकिन उसमें थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट है। वो लोग का Sixth Schedule थोड़ा अलग है, हम लोग का Sixth Schedule का थोड़ा अलग है। लेकिन ये अभी नया पार्लियामेंट का सेशन आने वाला में अगर ये आवाज उठ गया, ये बिल अगर पास हो गया, तो हम लोग उसको फिर वापस ले नहीं सकेंगे। इसलिए हम लोग ये hunger स्ट्राइक में बैठे हैं। लेकिन ये फास्ट अनटू डेथ नहीं होगा, ये हम लोग एक लिमिटेड टाइम के लिए करेंगे। ये लिमिटेड टाइम क्या होगा वो हम लोग शुरू करने के बाद ही हम लोग जितना अगर हम लोग को रिस्पॉन्स मिलता है उसके नतीजे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे।
करण गिरी।
जैसे कि अभी देखा गया है कि वन दिन।
उसका इंफॉर्मेशन सब काउंसिल के तरफ से कैसा है तो मुझे पता नहीं, लेकिन आज ट्विटर में मैंने प्रद्युत देबबर्मा जी के साथ में मैंने एक मैसेज भेजा था, तो उसका उसने रिप्लाई दिया है। ट्विटर में है, पब्लिक के लिए है, आप लोग भी देख सकता है। तो मैंने रिक्वेस्ट किया था कि ये बिल पास होने के पहले सब स्टेक होल्डर, सब Sixth Schedule का लीडर के साथ एक मीटिंग बैठना बहुत जरूरी है। तो उसने रिप्लाई दिया है कि उसके तरफ से तो उसने इनवाइट किया है, लेकिन अभी तक रेस्पॉन्स सिर्फ मेघालय के तरफ से आया है। तो इसलिए हम लोग ने फिर उसको मैसेज भेजा है कि हमारा डिमा हासाओ से तो हम लोग रेडी है, स्टेक होल्डर्स लोग इंक्लूडिंग एनजीओ, स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव्स लोग भी रेडी है। आप लोग अगर हम लोग को बुला के एक मीटिंग करता है जल्द से जल्द, वो सबके लिए बेहतर है। हम लोग ने वो रिक्वेस्ट दिया है।